हाय फ्रेंड, नमस्कार। मैं विपुल जीएसटी अपडेट में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लोग बात करेंगे GST on the renting of the residential units. दोस्तों, अभी न्यूज में काफी आ रहा है, लोगों में कंफ्यूजन है कि अगर हम residential unit रेंट पे लेते हैं तो क्या हम पर जीएसटी अप्लाई होता है, क्या हमें जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा या जीएसटी हमें पे करना पड़ेगा, कैसे हम पे करेंगे, रिवर्स चार्ज बेस मैकेनिज्म पे, फॉरवर्ड चार्ज बेस, बेस मैकेनिज्म पे, लैंडलॉर्ड और टेनेंट दोनों तरफ से कंफ्यूजन है। इसके अलावा अगर हम Residential units अगर हम किराए पर दे रहे हैं तो क्या हमें जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, इस तरह के काफी कंफ्यूजन है। तो आइए देखते हैं हम लोग इस पर जो लॉ है, जो 18 जुलाई 2022 से जो नोटिफिकेशन आया, उस नोटिफिकेशन को हम लोग देखते हैं और एनालाइज करते हैं कि किन किन केसेस में जीएसटी अप्लाई होगा renting of the residential units. दोस्तों आइए देखते हैं लीगल प्रोविजन क्या है। जीएसटी नोटिफिकेशन नंबर 5 ऑब्लिक 2022 जो थर्टींथ जुलाई 2022 से आ, को आया नोटिफिकेशन और एटीन्थ जुलाई से जो अप्लीकेबल है, तो यहाँ पर एक न्यू एंट्री आरसीएम लिस्ट में डाला गया। इस एंट्री का नाम है फाइव ए ए। इस एंट्री के द्वारा ये बताया गया कि service by way of renting of residential dwelling to a registered person by any person to any registered person. दोस्तों यहाँ पर ध्यान देंगे, यहाँ पर renting of the residential dwelling, dwelling to a registered person by any person कहने का मतलब ये पर्सन जो लैंडलॉर्ड है, एनी पर्सन वो register GST, whether register under GST और not register under the GST, providing renting services to any registered person. Registered person अगर residential ड्वेलिंग यूनिट्स लेता है तो उस पर आरसीएम के अंदर जीएसटी अप्लाई होगा। इस लॉ के अंदर आरसीएम का मतलब होता है कि जीएसटी पे करने की जो लायबिलिटी है वो रेसिपिएंट पर होती है। और ऐसे लैंड जनरली क्या होता है फॉरवर्ड चार्जेस में, मतलब ज-, अ, होता है कि जो लैंडलॉर्ड होगा वो जीएसटी चार्ज करेगा और ये उसका पेमेंट करेगा इंक्लूडिंग जीएसटी करके। लेकिन इस केस में जो टीनेंट है वो जीएसटी गवर्नमेंट को पहले जमा कराएगा, उसके बाद उसका आईटीसी लेगा या नहीं लेगा उसकी चेक करेगा वो एलिजिबल है कि नहीं।
तो ये लॉ है। अब आइए देखिए इसका एनालिसिस करते हैं। जो इस नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन जो है आपका 18 जुलाई 2022 से अप्लीकेबल है। ये बताता है कि services by way of the renting of residential dwelling house by any person to any registered person is subject to GST at rate of the 18% on RCM basis and tenant claim the ITC on the same after payment, after deposit of GST. यहां पर ध्यान दीजिए कि लैंडलॉर्ड चाहे वो रजिस्टर हो या नहीं हो, इससे इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता। दूसरी बात, ये टीनेंट पे तभी अप्लीकेबल होगा जब वो जीएसटी रजिस्टर है, मतलब रजिस्टर पर्सन, अगर टीनेंट रजिस्टर पर्सन है और रेसिडेंशियल ड्वेलिंग यूनिट लेता है तभी उस पे ये प्रोविजन अप्लाई होंगे। आइए इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, केसेस देखते हैं। अगर सप्लायर या लेसर या लैंडलॉर्ड जीएसटी रजिस्टर्ड पर्सन है, उस केस में क्या होता है कि सप्लाई जो है उसको शो करेगा वो आउटवर्ड सप्लाई में, liable to taxes under RCM, even bill पर भी मेंशन करेगा कि liable to taxes under RCM, और इसलिए उस पर कोई भी additional GST liability on the landlord पे अप्लाई नहीं होगा। दूसरा, अगर कोई थ्रेशोल्ड लिमिट में कवर नहीं करता तो उसको रजिस्ट्रेशन लेने की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। थ्रेशोल्ड लिमिट जैसे सर्विसेज केस में 20 लाख और गुड्स के केस में 40 लाख के ऊपर। और इसको समझने की कोशिश करते हैं, अगर जीएसटी, if GST register और not register landlord rents a residential dwelling to a GST registered person for residential और कमर्शियल पर्पस, यहाँ पर्पस नहीं है, कमर्शियल पर्पस के लिए या फिर रेसिडेंशियल, दोनों पर्पस के लिए GST at rate of the 18% to be paid by the tenant and claim the ITC. आगे देखते हैं, अगर कोई पर्सन जो बिजनेस भी करता है, सोल प्रोपाइटर भी है और रिजाइड करता है रेंटेड हाउस में, रेंट हाउस भी इवन रेंट जो है वहां रिजाइड करता है, क्योंकि पर्सनल एक्सपेंसेस है, तो यहाँ पर आरसीएम के अंदर तो पेमेंट वो कर देगा, लेकिन चूंकि पर्सनल एक्सपेंसेस है इसलिए वो ब्लॉक आईटीसी के अंदर आ जाएगा। एज पर सेक्शन 17 सबसेक्शन 1 अगर पर्सनल पर्पस के लिए यूज करते हैं तो आईटीसी आपके लिए एलिजिबल नहीं होगा।
आगे समझते हैं, अगर कोई प्रोप्राइटर रेंट पे लेता है, कोई कंपनी भी रेंट पे लेता है अपने एम्प्लॉयज के लिए, तो वो क्या समझा जाएगा? For the furtherance of the business. अगर इस केस में वो आरसीएम के अंदर पे करने के उसका आईटीसी लेने के लिए एलिजिबल होगा। तो यहाँ पर हमने ये समझा कि केसेस जहाँ पर टीनेंट लायबल नहीं होगा रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी रेंट पर लेने के बाद, पहला केस वो जब टीनेंट जो है जीएसटी में रजिस्टर नहीं है तो is not required to pay GST when renting a residential property. Second, salary class person, अगर कोई residential unit लेता है, is not required to pay GST when renting a residential property. Salary person को घबराने की जरूरत नहीं है। अभी कोई भी टीनेंट जो जीएसटी रजिस्टर नहीं है उसको घबराने की जरूरत नहीं है। अब प्रॉब्लम का जो पॉइंट आ रहा है कि बहुत से लोग हैं जो residential unit ले रहे हैं और उसको बिजनेस पर्पस के लिए भी यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर वो आरसीएम के अंदर पे करेंगे और चूँकि बिजनेस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं तो उसका आईटीसी लेने के लिए एलिजिबल होंगे। लेकिन अगर वो रिजाइड भी करते हैं वहाँ पे, तो यहाँ पर बाइफर्केशन करना बड़ा मुश्किल काम है। तो इस केस में अगर पर्सनल पर्पस के लिए यूज करते हैं तो चूँकि आरसीएम के अंदर ब्लॉक हो जाएगा वो, और ये आईटीसी के अंदर ब्लॉक हो जाएगा 17(1 के अंदर, तो वो आईटीसी के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। उनको पे करना पड़ेगा जीएसटी, लेकिन वो एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये लगभग लगभग सारे जो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन जो बनते हैं वो हमने यहाँ पर कवर कर लिया है। इसके अलावा कोई भी अगर आपके कोई क्वेरी है तो आप कमेंट्स बॉक्स में आप आ, लिख सकते हैं, और गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी क्लेरिफिकेशन आएगा तो मैं इस पर अपडेट करूँगा।